बिग बॉस के घर में एक और रिश्ता बन रहा है, खास रिश्ता, RubinaDilaik Aur NikkiTamboli की दोस्ती का रिश्ता, बहनापे का रिश्ता, जो Rubina Aur Nikki दोनों के फैंस को बहुत पसंद आ रहा है। कितना सच्चा है ये रिश्ता, कितना अच्छा होगा दोनों के लिए और किसे नुकसान होगा, कौन इस रिश्ते में सच है कौन गलत, इस बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। अगर सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए। RubinaDilaik एक छोटी सी बच्ची, ज़िद्दी, तुरक मिजाज, सबको अपनी जूते की नोक पर रखने वाली RubinaDilaik, अपनी नाक ऊंची रखने वाली, मैच्योर, ठहराव वाली, लॉजिकल बातें करने वाली, एक इलॉजिकल एक लॉजिकल, और दोनों का ऐसा गठबंधन नजर आ रहा है जहां पर एक इमोशनली अटैचमेंट दिखाई पड़ रहा है। निक्की की माँ आई, उन्होंने कहा रुबीना के साथ अच्छी दिख रही हो। अ, निक्की ने कहा जैस्मिन नहीं, रुबीना के साथ मुझे अच्छा लगता है। और उसके बाद, अ, रुबीना की आंखें छलक गई। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा निक्की ने कि मैंने इन लोगों का इतना गलत किया कि मेरा दिल चाहता है कि अपने आप को फांसी लगा लूं। और ऐसी तमाम चीज़ें रुबीना ने जाकर निक्की को समझाया कि मैं, तुम मुझे अपनी बड़ी बहन समझती हो तो ऐसा मत करो। तो ये एक कॉर्डियल रिश्ता दो तीन दिनों से बहुत ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है। सवाल ये है, क्या ये रिश्ता, अ, अच्छा है दोनों के लिए, क्या ये रिश्ता सच्चा है? तो चलिए पहले सच्चे की बात करते हैं। निक्की घर के बाहर से गेम देख कर आ रही हैं। निक्की को पता है रुबीना और राहुल स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट्स हैं, राहुल उनके ऑलरेडी थोड़े थोड़े दोस्त हैं और रुबीना से वो दोस्ती करना चाहती हैं। जैस्मिन और उनकी एक बातचीत है, मगर रुबीना से उन्होंने, क्योंकि रुबीना और जैस्मिन की दोस्ती टूटी है, रुबीना के बिग बॉस की ज़िंदगी में एक दोस्त की, अदद दोस्त की जगह खाली है और निक्की के पास भी इस वक्त कोई दोस्त नहीं है। तो निक्की ने ये सोच करके ये दोस्ती आगे बढ़ाई, रुबीना ने फिर, आगे बढ़ाए हुए हाथ को थामा। अब इन दोनों की दोस्ती एक दूसरे के लिए सही है या गलत? तो जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा, एक मोस्ट स्टूपिड बातें करता है और एक मोस्ट लॉजिकल बातें करता है। तो दोनों एक दूसरे के साथ कैसे सर्वाइव होंगे? अगर निक्की रुबीना के साथ रहती तो वो स्टूपिडिटी नहीं कर पाएंगी, अ, रुबीना उन्हें सही समझाएगी और तब निक्की जो खेल खेलेंगी वो उनके खुद के उस एलिमेंट के अगेंस्ट होगा जो उनकी यूएसपी है। हमको देखना है कि निक्की बेवकूफ़ियाँ करे, निक्की बदतमीजियाँ करे, निक्की उल्टा सीधा करे, चाल चाल फुट निकल करे, क्योंकि निक्की वैसे एंटरटेन करती है। अगर निक्की चुपचाप बैठे ही कोने में तो हमें अच्छी नहीं लगेगी, या लॉजिकल बनेगी तो निक्की ज़्यादा बात शायद नहीं कर पाए, क्योंकि लॉजिक्स वाली बात शायद निक्की के पास उतनी ना हो। तो निक्की के लिए ये घाटे का सौदा होगा। फिलहाल फौरी तौर पर रुबीना से उसको बहुत सही सलाह मिल सकती है, लेकिन पर रुबीना के लिए ये बहुत ज़्यादा घातक होगा, क्योंकि रुबीना अगर निक्की का साथ देगी उसकी स्टूपिड मुद्दों में, क्योंकि रुबीना की ये राय है कि अपनों के साथ खड़े होना चाहिए। वीकेंड के बाद में जैस्मिन और राहुल का जो शुरुआती वीक में मुद्दा हुआ था, जोर आजमाइश वाला, वहाँ पर रुबीना ने कहा था कि जैस्मिन मेरी दोस्त थी, मैं उसके साथ खड़ी रही। तो रुबीना निक्की के साथ खड़ी रहेगी, जैसे राखी वाले मुद्दे में वो खड़ी रही जब एजाज ने कहा निक्की राखी को अछूत मानती है। हालांकि उस मुद्दे में गलती निक्की की थी, हालांकि अछूत बहुत बड़ा वर्ड है, निक्की ने शायद अछूत वर्ड सोच के नहीं किया होगा, उसने हाँ ये ज़रूर सोचा कि राखी से बदला लेना है या कुछ जो भी कुछ करना है, मगर अछूत बड़ा शब्द था। रुबीना ने जब निक्की का साथ दिया तो वहाँ पर रुबीना थोड़ी गलत हो गई क्योंकि निक्की गलत थी। और ऐसे बहुत सारे मुद्दे होंगे, अगर रुबीना निक्की के साथ खड़ी होगी तो बहुत सारे गलत मुद्दों में रुबीना को निक्की का साथ देना पड़ेगा और रुबीना उसमें गलत लगेगी। रुबीना की जो लॉजिक्स है, रुबीना की जो सोच है, उन्हें उससे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो रुबीना और निक्की ये दो अलग-अलग रास्ते हैं, इन्हें साथ में बिल्कुल नहीं खेलना चाहिए। दोस्ती कॉर्डियल रिश्ता अच्छा लग रहा है, दोनों के सीन्स ही बहुत Cute लग रहे हैं, दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं। ऑब्वियसली दो गुड लुकिंग लड़कियाँ, दो पॉपुलर लड़कियाँ, मतलब एक बबली यंग और एक क्यूट प्रिटी, अच्छा लग रहा है, ये कॉम्बिनेशन ही बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन ये खेल में एक दूसरे के लिए घातक साबित हो सकता है, ये मेरी राय है। उन दोनों को अलग-अलग खेलना चाहिए, भले कुछ दिन हमें ये ट्रैक देखने मिल जाए, मगर उसके बाद दोनों को अपने अपने रास्ते अलग करने चाहिए क्योंकि दोनों का गेम इससे प्रभावित होगा। ये मेरी राय है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में मुझे ज़रूर बताएं, मुझे आपकी राय का इंतज़ार होगा। मुलाकात होगी यहीं पर अगले वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय बाय।